हेलो एवरीवन, मैं हूं Anjali और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel law by Anjali. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं L.P. Mishra versus Union of India के केस के बारे में। इस केस के अंदर हम ये जानेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या जजमेंट दी थी। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। इस केस में हुआ ये था कि L.P. Mishra ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया था, जिसकी वजह से उन्हें गिल्टी हेल्ड किया गया और उन्होंने इसके अगेंस्ट जो है अपील फाइल कर दी। क्रिमिनल अपील का जो ये बैच है क्रिमिनल मिसकंडक्ट के केस में, ये 15 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के ऑर्डर के अंदर अराइज आउट हुआ था, जो कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की डिवीज़न बेंच और लखनऊ बेंच के द्वारा पास किया गया था। और उन्होंने भी ये पाया कि जो अपीलांट है वो गिल्टी है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का, और सारे अपीलांट जो कि L.P. Mishra के साथ जिन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया था उन सबको एक महीने की जेल और एक हज़ार रुपये का फ़ाइन लगाया। और अगर वो फ़ाइन देने में जो है डिफ़ॉल्ट करते हैं, नहीं दे पाते, तो उन्हें पंद्रह दिन की और इम्प्रिजनमेंट होगी। और 15 जुलाई 1994 को जो डिवीज़न बेंच है मिस्टर जस्टिस एपी सिंह की और मिस्टर जस्टिस बीएम लाल की, उन्होंने प्रोसीडिंग को कमेंस किया, लागू किया और केसेस को सुने। और जब डिवीज़न बेंच 1994 की रिट पिटिशन की सुनवाई करी थी तब डॉक्टर L.P. Mishra जो कि अपीलांट थे वो कोर्ट रूम के अंदर एंटर हुए और ज़ोर ज़ोर से नारे लगाने लगे कि कोर्ट को कहने लगे कि यहाँ से तुम अपनी जगह से उठ जाओ और यहाँ पर अपना काम करना बंद कर दो। लेकिन फिर भी कोर्ट ने जो है अपना काम करना जारी रखा। और उसके बाद डॉक्टर L.P. Mishra ने श्री ए के बाजपेयी के साथ, श्री आनंद मोहन के साथ, Shri Srivastava, Shri Y C Pandey and Shri Shamim Ahmad appellants के साथ वो डाइस पर आए और उन्होंने दुर्व्यवहार करना शुरू कर दिया कोर्ट के अंदर। और उसी टाइम डॉक्टर L.P. Mishra ने जस्टिस एपी सिंह को पकड़ लिया और कोर्ट को फोर्सफुली वहाँ से उठने के लिए कहा और कुछ एब्यूजिव लैंग्वेज का भी यूज़ किया जस्टिस बीएम लाल के अगेंस्ट, और उनके अगेंस्ट कुछ ऐसा कहा कि तुम साले उठ जाओ नहीं तो जान से मार डालेंगे तुम्हें, तुमने चीफ जस्टिस से कहा है कि लखनऊ के जजेस पाँच हज़ार रुपये लेकर स्टे ग्रांट करते हैं और स्टे एक्सटेंड करते हैं। आज दो बजे तक अगर तुम अपना बोरिया बिस्तर लेकर यहाँ से नहीं भाग जाते हो तो हम तुम्हें जान से मार डालेंगे। इस तरीके का एब्यूजिव वर्ड जो है जस्टिस बी एम लाल के अगेंस्ट यूज़ किया गया था डॉक्टर L.P. Mishra के द्वारा। So in the view of an alarming and threatening situation, the court was forced to retire and consequently both the honorable judges retired to the chamber of Justice B M Lal. इतनी सारी धमकियों ने कोर्ट को जो है रिटायर होने पे फोर्स कर दिया और दोनों ही ऑनरेबल जजेस जो हैं वो जस्टिस बी एम लाल के चैम्बर में रिटायर हो गए।
और जिस चैम्बर के अंदर वो रिटायर हुए थे वहीं पर डॉक्टर L.P. Mishra एंटर होते हैं और फिर से वही अनसिविलाइज्ड लैंग्वेज को रिपीट करते हैं और फिर से वही धमकियां देते हैं। फिर स्टेट ऑफ यूपी और कुछ जो अदर मेंबर्स हैं कोर्ट के, कोर्ट के स्टाफ के जो अदर मेंबर्स हैं, उन्होंने L.P. Mishra को वो उस चैम्बर से बाहर जाने के लिए बहुत मनाया। और कुछ टाइम के बाद अपीलांट के द्वारा जो भी मिसकंडक्ट किया गया था, जो भी प्रोफेशनल मिसकंडक्ट किया गया था, उसके ऊपर एक्शन लिया गया और कोर्ट ने फॉलोइंग ऑर्डर्स पास किए। और कोर्ट ने ये फाइंड आउट किया कि क्लियरली यहाँ पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया गया है, इंटरफेयर किया गया है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के अंदर, कोर्ट की इंसल्ट की गई है और कोर्ट के ऊपर लांछन लगाया गया है और कोर्ट की अथॉरिटी को कम किया गया है। इसीलिए doctor L.P. Mishra, Shri A K Bajpai, Shri Anand Mohan Srivastava, Shri Y C Pandey and Shri Shamim Ahmad advocate जो हैं उन्हें एक्स फेसी गिल्टी जो है माना गया है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का। मीन्स ये जो सारे अपीलांट हैं जिन्होंने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया है, इन्हें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए गिल्टी माना गया है। And the court in the exercise of the power under article 215 of the constitution sentenced aforesaid advocates with imprisonment for 1 month and fine of rupees 1000 rupees each. और कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 215 के अंदर कोर्ट को जो पावर दे रखी है उस पावर को यूज़ करते हुए कोर्ट ने सभी एडवोकेट को एक महीने की जेल की सज़ा सुनाई और एक हज़ार रुपये सभी को जो है उसके ऊपर फाइन लगाया। और अगर कोई एडवोकेट फाइन देने में किसी भी तरीके का डिफ़ॉल्ट करता है तो उसे 15 दिन की और इम्प्रिजनमेंट होगी। और कोर्ट ने फर्दर ये डायरेक्ट किया कि उस कोर्ट का जो एडिशनल रजिस्ट्रार है वो इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करेगा, मतलब इस ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने के लिए स्टेप्स जो है वो लेगा। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने जाना L.P. Mishra versus Union of India के केस के बारे में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you for watching this video.